जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। आज का जो वीडियो है ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि भाई आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे ना वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस समय मार्केट में जाकर देखोगे ना, आप सर्च भी करोगे कि under twenty thousand in best smartphone ना, तो आपके इन्फिनिक्स का स्मार्टफोन देखने को मिलेगा, tecno का भी मिलेगा, साथ में lava का भी मिलेगा। पर आपको इनमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है, क्योंकि देखने में इतना प्रीमियम लुक दे रहे हैं। इन्फिनिक्स को ले लो, tecno को ले लो, या फिर itel को ले लो, या फिर lava, या फिर भाई I Q, इन सारे के सारे जो ब्रांड है, तो ये सारे ब्रांड ना भाई फ़ोन तो काफ़ी तगड़ा निकालते हैं, पर हर स्मार्टफोन में कोई ना कोई कमियाँ देखने को मिलता है। क्योंकि अगर बीस हज़ार में स्मार्टफोन परचेस कर रहे हो तो उसमें या तो बैटरी कम रहेगा, या फिर भाई प्रोसेसर कम रहेगा, या तो भाई उसमें कैमरा क्लियरिटी कम रहेगा, या फिर डिस्प्ले में कोई ना कोई गड़बड़ी देखने को मिलेगा। तो यानी कि ये सारी सारी कमियां ना आपको एक ना एक स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा, चाहे आप दस हज़ार में परचेस कर रहे हो, या फिर पंद्रह हज़ार के राउंड में, या फिर बीस हज़ार के राउंड में, कोई भी राउंड में आप कोई इतना भी प्राइस लगा रहे हो तो कुछ ना कुछ आपको कमियाँ देखने को मिलेगा। पर आज के समय में पहले की बात अलग है भाई कि आप बीस हज़ार देते थे आपको काफ़ी कम फीचर देखने को मिलते थे, पर अब वो समय चला गया। अब आप बीस हज़ार में ना काफ़ी तगड़े तगड़े फीचर्स वाले स्मार्टफोन ले सकते हो, जैसे कि I Q जी नाइन को ले लो, या फिर lava blaze curve 5G को ले लो, कर्व डिस्प्ले के साथ में I Q जी नाइन काफ़ी तगड़े प्रोसेसर के साथ में, यानी कि गेमिंग फ़ोन है। और आपको एक प्रीमियम लुक वाला फ़ोन चाहिए तो अभी इन्फिनिक्स का ले लो, जो अभी हाल ही में आने वाला है, इन्फिनिक्स नोट फोर्टी प्रो प्लस। ये काफ़ी सारे सीरीज में आया है, फोर जी बी देखने को मिलेगा, फाइव जी बी देखने को मिलेगा। और साथ में जो itel का एक प्रीमियम लुक दे रहा है भाई, तो वो तो उतना अच्छा है नहीं itel वाला स्मार्टफोन। पर tecno का ले लो, जो अभी हाल ही में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाला है, Tecno Pova 6 Pro 5G। और इससे पहले इन्होंने ट्रांसपेरेंट के साथ में देखने को मिला था इसका Tecno Pova 5 Pro 5G को, जो काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहे थे। पर मेरे कहने का मतलब ये है भाई कि इनमें से आपके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा, जैसे कि I Q का फ़ोन लेना चाहिए, या फिर tecno का लेना चाहिए, या फिर भाई इन्फिनिक्स का लेना चाहिए, या फिर lava का परचेस करना चाहिए। इन सारे के सारे फ़ोन में ना बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप एक गेमर हो और आपको एक बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप I Q के साथ जा सकते हैं, क्योंकि I Q जितने भी फ़ोन को मार्केट में लॉन्च करता है ना, वो सारे के सारे फ़ोन ना गेमिंग के लिए होते हैं। तो यहाँ पर गेमर वालों के लिए I Q काफ़ी तगड़ा फ़ोन रहेगा। और साथ में अगर आपको एक प्रीमियम लुक चाहिए, जैसे कि आजकल देखोगे इन्फिनिक्स को ले लो, इन्फिनिक्स जो है ना भाई काफ़ी अच्छा लुक निकाल रहा है। और साथ में दस हज़ार अब आठ हज़ार के फ़ोन में जो इतना प्रीमियम लुक दे रहा है, जो पहले के समय में बीस से तीस हज़ार पचास हज़ार तक के इस डिज़ाइन में फ़ोन नहीं निकाल पाते थे, पर इन्फिनिक्स जब से आया है मार्केट में ना काफ़ी सारे स्मार्टफोन को पीछे छोड़ दिया आज के समय में। और आजकल देखोगे ना तो काफ़ी प्रीमियम प्रीमियम फ़ोन निकाल रहा है और काफ़ी बजट फ़ोन भी देखने को मिल रहा है मार्केट में इस वाले कंपनी के। और यहाँ पर अगर lava को देखा जाए ना तो ये भाई इंडियन ब्रांड है, मैं तो फुली सपोर्ट करूँगा अपने इंडियन ब्रांड को, क्योंकि भाई जैसे इंडियन ब्रांड में काफ़ी सारे फ़ोन थे, lava को ले लो, माइक्रोमैक्स को ले लो, इंटेक्स को ले लो, यानी कि ये सारे ब्रांड थे, तो ये सारे तो पीछे रह गए। पर lava ना अभी फ़िलहाल देखा जाए तो काफ़ी तगड़े तगड़े फ़ोन को निकाला है मार्केट में।
lava स्ट्रॉम 5G को ले लो, या फिर lava अग्नि 2 5G को ले लो, या lava blaze curve 5G को ले लो जो अभी हाल ही में इंडियन मार्केट में लॉन्च किया गया है, या फिर लावा ब्लेज 2 को ले लो जो काफ़ी प्रीमियम फ़ोन होते हैं। ये सारे के सारे फ़ोन ना मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और जितने भी फीचर्स दे रहे हैं ना वो भी बेस्ट है। अगर आपको गेमिंग चाहिए, साथ में एक अच्छा लुक हो, राउंडिंग कैमरा सेटअप, एक प्रीमियम लुक चाहिए तो भी आप lava के साथ जा सकते हो। तो मैं भाई आपको सजेस्ट करूंगा कि आप lava स्मार्टफोन के साथ जा सकते हो। पर बहुत से लोग भाई कंफ्यूज रहते हैं कि क्या ये फ़ोन एक साल दो साल चलेगा, उसके बाद में ख़राब हो जाएगा या फिर कोई प्रॉब्लम आ जाएगी। जैसे भाई अगर मान लो अगर आपका फ़ोन गिरता है तो कितना भी महंगा फ़ोन है तो वो टूटेगा, आपको प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पर अगर गिरे उरेगा तो भाई आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। पर यहाँ पर एक साल दो साल अगर नॉर्मली यूज़ करोगे ना तो मेरे हिसाब से lava वाला स्मार्टफोन आपके लिए आज के समय में जितने भी नए फ़ोन आए हैं वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। पहले का समय अलग था भाई, जो दो जी बी एक जी बी रैम मिल रहा था, पर आज अभी देखोगे ना आठ जी बी रैम और वर्चुअल आठ जी बी के साथ में आ रहे हैं, और जो स्टोरेज है एक दो सौ छप्पन जी बी, पाँच सौ बारह जी बी, इन सारे की स्टोरेज के साथ में आ रहे हैं। और जो सपोर्ट होता है स्टोरेज में ना, रैम देखा जाए ना तो L P D D R five X के साथ में रैम आ रहे हैं, यू एफ एस को ले लो या फिर थ्री पॉइंट फाइव के सपोर्ट में आ रहे हैं, जो फाइल ट्रांसफ़र काफ़ी तगड़े से करते हैं। तो और बात किया जाए tecno को ना, तो tecno अभी हाल ही में एक फ़ोन लाने वाला है जो मैंने लगभग एक से दो वीडियो भी बनाया है, कंपेयर भी किया है lava के साथ में, चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हैं। जो Tecno Pova 6 Pro 5G जो भाई देखने में इतना प्रीमियम है भाई, बैक पैनल में आपको लाइटिंग देखने को मिलेगा जो हमें नथिंग फ़ोन टू ए में देखने को मिल रहा है, उसी टाइप का लाइटिंग देखने को मिल रहा है। पर यहाँ पर बहुत से लोग होते हैं ना जो उसी बजट में जाकर कोई रेडमी फ़ोन या फिर रियलमी या फिर वीवो ये सारे फ़ोन परचेस कर लेंगे, पर वो सजेस्ट नहीं कर पाते हैं कि हमें tecno का फ़ोन लेना चाहिए या फिर भाई इन्फिनिक्स का फ़ोन लेना चाहिए। इन दोनों में से सजेस्ट नहीं कर सकते हैं कि भाई ये परचेस करें तो हो सकता है एक दो महीने में, चार पाँच महीने में हो सकता है ख़राब हो जाए, क्योंकि उन्हें भाई इस फ़ोन पर उतना विश्वास नहीं है। पर पहले का समय बता, बार बार कह रहा हूँ भाई कि पहले का समय दूसरा था, आपके समय में देखोगे तो सारी कंपनियां ना एक तगड़े तगड़े फ़ोन को पर मार्केट में लॉन्च कर रही जो भाई अगर कोई भी परेशानी अगर देखने को मिलता ना स्मार्टफोन में तो मार्केट में इतना तहलका ना मचा के रखती इन्फिनिक्स या फिर tecno. आजकल बहुत सारी स्मार्टफोन जो tecno और इन्फिनिक्स के बिक रही हैं, क्योंकि ज़्यादातर ये जो फ़ोन है ना वो सात से आठ हज़ार में स्मार्टफोन को लॉन्च करते हैं, जो दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच में भी रहते हैं। जो फीचर्स आते हैं ना वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल के रहते हैं और जो लुक देते हैं ना वो काफ़ी प्रीमियम लुक रहता है। तो यहाँ पर भाई अगर आपको एक स्मार्टफोन परचेस करने जाना है, अगर आप एक गेमर हो तो आप iQOO के साथ जा सकते हो। अगर आपको एक प्रीमियम लुक चाहिए और साथ में एक ट्रांसपेरेंट एक महंगा सा बजट वाला फ़ोन के जैसा आपको लुक चाहिए ना, तो आप Tecno Pova 6 Pro 5G के साथ में जा सकते हो जो अभी अपकमिंग में है, या फिर Infinix Note 40 Pro 5G के साथ में जा सकते हो, ये भी काफ़ी तगड़ा लुक दे रहा है। अगर आपको इंडियन ब्रांड lava के साथ में जाना है तो भाई आप lava blaze curve 5G ले लो या फिर lava अग्नि 2 5G को ले लो, इन सभी के साथ में जा सकते हो। काफ़ी अच्छे फ़ोन है, आजकल सभी मार्केट में अच्छे परफॉर्मेंस में स्मार्टफोन को लॉन्च कर रहे हैं। पर थोड़ा आप एक दो बार जाकर कहीं पर रिसर्च कर लेना या फिर मेरे चैनल पर भी देख लेना, काफ़ी सारे स्मार्टफोन पड़े हुए हैं वीडियो, आप उनमें से कौन सा परचेस करना चाहिए। तो मेरा ये जो वीडियो था ना वो आपके लिए भाई काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट में ज़रूर बताना। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ अगले दिन।